जी वेलकम है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Ahamad Technology पे। January 2024 की जो हमारी सीरीज़ चली हुई है, जिन बच्चों का January 2024 में O LEVEL का एग्ज़ाम है, तो उनके लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे O LEVEL की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। M1R5 का एक चैप्टर और M2R5 के दो चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। इस वीडियो में M1R5 का सेकंड चैप्टर हम डिस्कस करेंगे, इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसका नाम है। इसके जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगते हैं एग्जाम के लिए, क्योंकि आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा, तो जो क्वेश्चन हमने बनाए हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। MCQ में क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, चार ऑप्शन देके कोई एक ऑप्शन सही होगा और आपको उसको टिक करना होगा कि चार में से कौन सा ऑप्शन सही है, वो आपको आंसर लगा के आना पड़ेगा। ठीक है, तो इसी तरीके से आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, MCQ बेस एग्जाम होंगे सारे। और इसमें जो आपके चार मॉड्यूल हैं O LEVEL में, M1, M2, M3, M4, सभी के जो एग्ज़ाम हैं ऑनलाइन होंगे। और एक जो क्वेश्चन पेपर होगा ऑनलाइन कंप्यूटर पे ट्रिपल सी एग्ज़ाम की तरह, 100 क्वेश्चन और 90 मिनट का टाइम होगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तो इसलिए आपको कोई क्वेश्चन छोड़ के भी नहीं आना है। जो बच्चे नए हैं, जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं, उनको बता दें कि M1R5 का पूरा Syllabus हमने जुलाई 2023 में बच्चों को करा दिया था, तो उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा, वहाँ से आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। ऑनलाइन एग्ज़ाम जुलाई 2023 में पहली बार हुआ है और उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे ऑनलाइन एग्ज़ाम में, जो बच्चों ने हमें बताए थे आके, वो भी हमने वीडियो में वहाँ पर डिस्कस किए हुए हैं, तो आप उसको भी देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट बनी हुई है जुलाई 2023 की, वहाँ से आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम ऑनलाइन कंप्यूटर पे हुआ था। ठीक है, तो बच्चों ने जो क्वेश्चन आके बताए थे कि सर ये ये क्वेश्चन आए थे, तो वो हमने वहाँ पर डिस्कस किए थे, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। और Syllabus जो है पूरा अपलोड हो चुका है जुलाई 2023 में। यहाँ पे तो केवल हम आपको रिवीजन के तौर पे ये करा रहे हैं ताकि आपका रिवीजन हो जाए, जो क्वेश्चन आपको याद नहीं है या जो क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है वो क्वेश्चन आपको समझ में आ सके। और January 2024 में जब आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा तो आपको अच्छा ग्रेड एग्ज़ाम में मिल सके, अच्छा रिजल्ट आपका आए। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी अभी कर दीजिए। ठीक है, आगे मैं आपसे ये बात नहीं बोलूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है आपकी स्क्रीन पे, आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होने वाला है। देखिए चार ऑप्शन दिए जाएंगे इस तरीके से आपके एग्जाम में भी। फोल्डर की सहायता से यूज़र क्या कर पाते हैं, जो फोल्डर होते हैं उनकी सहायता से यूज़र क्या कर पाते हैं, डिस्क पर फाइलों को ऑर्गेनाइज कर पाते हैं, आपकी फ़ाइल को नाम देते हैं, एक फ़ाइल एलोकेशन टेबल बनाते हैं, या नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, January 2009 में ये क्वेश्चन O LEVEL के एग्जाम में पूछा गया M1R5 में, और इसका यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डिस्क पर फाइलों को ऑर्गेनाइज कर पाते हैं। Right answer option number A हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर टू है, लिनक्स किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है। एक तो लिनक्स क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, एक यूनिक्स से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। दोनों के दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम है, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है। जो आपका लिनक्स है ये ओपन सोर्स होता है, लेकिन जो यूनिक्स होता है वो ओपन सोर्स नहीं होता है, ठीक है। होते हैं दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, लेकिन ये लिनक्स जो है आपका ये ये फ्री है, इसको आप फ्री में डाउनलोड इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यूनिक्स को आप फ्री में डाउनलोड नहीं कर सकते। यहाँ पर पूछा गया है कि किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, या ये कंपाइलर है। तो लिनक्स किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, तो ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या हो जाएगा, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। Right answer option number A यहाँ पर इसका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, डी ओ एस का फुल फॉर्म क्या है। डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होती है। ऑप्शन नंबर डी पे इसका राइट आंसर है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम DOS का फुल फॉर्म या पूर्ण रूप होता है। इस कमांड की सहायता से आप DOS यानी डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम में फाइल के कंटेंट देख सब देख पाते हैं या देख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी टाइप इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये एक कैसी कमांड है जिसकी सहायता से आप DOS यानी डिस्क ऑपरेटिंग डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम में फाइल के कंटेंट देख पाते हैं। कौन सी कमांड है DOS की, कौन सी ऐसी कमांड है, इंटरनल कमांड है, यहाँ पर पूछा गया था कौन सी DOS की इंटरनल कमांड है। जुलाई 2010 में क्वेश्चन पूछा गया और यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, D I R. Question number six में है, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में read only read only file की अनुमति कैसे दर्शाई जाती है। जुलाई 2010 में क्वेश्चन आया। O LEVEL के previous year question paper download करके उनको सॉल्व जरूर कर लेना, वहाँ से बहुत से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और M1R5, M2R5, M3 और M4 इनकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए, टी बालाजी पब्लिकेशन की जो बुक आती है प्रैक्टिस सेट, उसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो eight five zero five eight four eight nine six eight इस नंबर पे व्हाट्सअप पे मैसेज करेंगे और अपना मॉड्यूल लिखेंगे, वहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक पीडीएफ जो सेंड की जाएगी टी बालाजी पब्लिकेशन की, उसको आप पढ़ सकते हैं अगर आप लेना चाहते हैं तो, ठीक है, उसका कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, ट्रिपल फोर, ठीक है। ये क्या है, ये लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में रीड ओनली मेमोरी यानी रीड ओनली मेमोरी रोम की बात हुई है, तो रोम की अनुमति कैसे दर्शाई जाती है, तो ट्रिपल फोर के द्वारा। वह DOS की कमांड जिससे फाइल के गुण देखे जाते हैं, तो इसका क्या हो जाएगा, option number format A, B DOS के, सी डी I R या डी आपका ए एट्रिप, तो इसका हो जाएगा option number B. Linux free है या ये, देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, आपके एग्जाम में ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है।
क्या कि अगर आप एग्ज़ाम में जाते हैं और आप कहेंगे कि सर आपने ट्रू फॉल्स बताए थे, तो मैं आप भी बता देता हूँ कि आपके एग्ज़ाम में ट्रू फॉल्स नहीं आएंगे, लेकिन यहाँ से आपको नॉलेज हो जाएगी, वन लाइनर में क्वेश्चन आप समझ पाएंगे। इससे रिलेटेड अगर आपके एग्ज़ाम में कोई क्वेश्चन घुमा फिरा के देगा तो आप उसको सही करके आएंगे। मैं यहाँ पर बता दूँ, क्वेश्चन मेरा बताने का मकसद नहीं है, बस आपको इन्फॉर्मेशन हो जाए, उसके बारे में जानकारी हो जाए, बस इतना मेरा मकसद है। लिनक्स लिनक्स जो है वो फ्री है, ये आपको समझना है, और जो यूनिक्स है वो आपका पेड है, वो फ्री नहीं है, इसका इसलिए राइट आंसर ट्रू हो जाएगा। यूनिक्स आपका पेड है तो ये बिल्कुल ट्रू हो जाएगा, ये option number A true. Multi processing का अर्थ है रनिंग ऑफ टू और मोर प्रोसेस, ये बिल्कुल सही बात है। मल्टी प्रोसेसिंग का मतलब क्या होता है? दो से ज़्यादा पे चलना, ठीक है, दो से ज़्यादा पे चलना है, कम से कम दो पे चलना, इसलिए राइट आंसर ट्रू हो जाएगा। इनमें से कौन सा यूनिक्स पर आधारित नहीं है? कौन सा है जो यूनिक्स पर आधारित नहीं है? ये एम ए सी ये तो होता है, लेकिन एम एस डोस ये नहीं होता, इसलिए right answer option number C हो जाएगा। लाइक कर देना प्लीज़ और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इससे आपके कोई भी पेमेंट नहीं होगी, आपको ऐसा नहीं है कि पेमेंट करना पड़ेगा तब सब्सक्राइब करना होगा, ऐसा नहीं है, प्लीज़ कर दीजिए। विंडोज़ का मुख्य एरिया और बैकग्राउंड की स्क्रीन जहां पर आप अपनी फाइल और प्रोग्राम को ओपन करते हैं उसे कहते हैं डेस्कटॉप, ठीक है, इसका right answer option number C हो जाएगा, उसको डेस्कटॉप कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम ई एम और सी एल एस कमांड की आंतरिक कमांड है, ट्रू हो जाएगा। लिनक्स एक प्रोप्राइटरी यानी पेड सॉफ्टवेयर है क्या? ये फॉल्स हो जाएगा, वो पेड नहीं है, फ्री है। हर बार जब कंप्यूटर स्टार्ट होता है तो ऑपरेटिंग सिस्टम इन्हें लोड करता है, किसको लोड करता है? तो इसका हो जाएगा device driver, option number D जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। जब भी आप कंप्यूटर को स्टार्ट करेंगे तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है डिवाइस ड्राइवर को लोड करता है। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित नहीं है? इसमें से कौन सा है जो ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित नहीं है? Operating system, web browser, spreadsheet software या नन ऑफ दीज. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? सिस्टम सॉफ्टवेयर, तो इसमें क्या हो जाएगा बताइए? ऑपरेटिंग सिस्टम, स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर या वेब ब्राउजर या none of these. Right answer इसका हो जाएगा option number A, operating system, जो सिस्टम सॉफ्टवेयर से संबंधित नहीं है, ठीक है। एक होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक होते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है, तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर से संबंधित नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम जिम्मेदार होते हैं किस चीज़ के लिए? इनपुट आउटपुट के लिए जिम्मेदार होते हैं, मेमोरी के प्रबंधन के लिए, मैनेजमेंट ऑफ मेमोरी, तो मेमोरी के प्रबंधन के लिए भी जिम्मेदार होते हैं, प्रोसेसर के प्रबंधन के लिए और उपरोक्त सभी। तो right answer option number D हो जाएगा, उपरोक्त सभी के लिए जिम्मेदार होते हैं। जुलाई 2023 में जो वीडियो बनाई थी उनको ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप कहेंगे कि सर इन वीडियो से केवल आपका अच्छा ग्रेड आ जाए तो ये कहना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन जो है नेलेट कहाँ से किस तरीके को पूछ लेगा कुछ हम कह नहीं सकते, एग्जाम ऑनलाइन होगा। लेकिन ये क्वेश्चन जो हमें लगता था कुछ प्रीवियस ईयर के हैं और जो हमने बनाए हैं वो क्वेश्चन है ये, ये भी आपके एग्जाम में आएंगे और वहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसलिए आपको टाइम निकाल के वीडियो तो कम से कम देखनी ही पड़ेगी। लिनक्स किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है?
जो लिनक्स है वो किस प्रकार का है, तो देखिए open source operating system, open source तो है ही, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम भी है ये, सिस्टम सॉफ्टवेयर। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी उपरोक्त सभी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, right answer option number D हो जाएगा। जो लिनक्स है वो ऑपरेटिंग सिस्टम भी है, ओपन सोर्स भी होता है और सिस्टम सॉफ्टवेयर भी है। और अभी जो यहाँ पर ये क्वेश्चन आया था कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर से संबंधित है, संबंधित है यहाँ पर ये पूछा गया था, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर से संबंधित ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका राइट आंसर आपको बताया है जो सिस्टम सॉफ्टवेयर से संबंधित होते हैं, option number A right answer हो जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, और नेक्स्ट है देखिए यूनिक्स है क्या है, यूनिक्स एक कंपाइलर है, असेंबलर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है या एक एडिटर है। जो यूनिक्स है आपका वो भी एक क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है, लेकिन ये फ्री नहीं होता। डैश सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है, बताइए सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण कौन सा है इसमें से, M S Excel, M S Word, M S PowerPoint या एम एस विंडोज़। तो इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, विंडोज़ जो है राइट आंसर हो जाएगा इसका, M S Windows system software का उदाहरण है, M S Word, M S PowerPoint और एम एस एक्सेल नहीं है। कर्नेल एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम के केंद्रीय कोर का गठन करता है, इसका राइट आंसर ट्रू हो जाएगा। ट्रू फॉल्स में 2010 में क्वेश्चन पूछा गया O LEVEL में, ठीक है जी। और D O S operating system एक टाइम शेयरिंग सिस्टम है, क्या ये टाइम शेयरिंग सिस्टम है, ये फॉल्स हो जाएगा। और नेक्स्ट देखिए, कई बार ऑपरेटिंग सिस्टम एक रिसोर्स मैनेजर के रूप में नहीं बल्कि केवल एक डिवाइस मैनेजर के रूप में कार्य करता है, तो ये हो जाएगा आपका फॉल्स, ऑप्शन नंबर बी। 2012 में ये क्वेश्चन पूछा गया। डेस्कटॉप पर एक ऑर्गेनाइज डेस्कटॉप पर एक आइकन जो हटाई गई फाइलों के लिए एक अस्थायी होल्डिंग जगह का प्रतिनिधित्व करता है उसे रिसाइकल बिन कहा जाता है। जब भी आप कोई फाइल डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकल बिन में चली जाती है, इसलिए राइट आंसर ट्रू हो जाएगा। और जब आप चाहते हैं कि आपकी जो फाइल है वो रिसाइकल बिन में ना आ जाए, परमानेंट डिलीट हो जाए, तो उसके लिए किस शॉर्टकट की आप यूज़ करेंगे, कमेंट बॉक्स में सभी को बताना है। ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है तो ये फॉल्स हो जाएगा। रिसाइकल बिन एक फोल्डर है जो अक्सर उपयोग किए गए डॉक्यूमेंट, ग्राफिक्स और अन्य फाइलों को संग्रहित करने के लिए एक सुविधाजनक स्थान प्रदान करता है, ये ट्रू हो जाएगा। अगर आपकी फाइल गलती से डिलीट हो जाती है तो आप उसको रिस्टोर कर सकते हैं क्योंकि वो रिसाइकल बिन में चली जाती है तीस दिन के लिए। फोडेरा एक पेड सॉफ्टवेयर है, ये फॉल्स हो जाएगा। और नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है, विंडोज़ एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये ट्रू हो जाएगा। यहाँ पर आपको मिलान करने हैं, देखिए ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मिलान करने हैं। देखिए ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, तो इसके लिए हम मिला देंगे यहाँ पे, ये देखिए लिनक्स, ठीक है, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम ये हो जाएगा लिनक्स, यहाँ पर लिनक्स है। इस वन क्या है, लिनक्स की कमांड है, ठीक है। कंप्यूटर को ऑन करते ही जो स्क्रीन सबसे पहले आती है वो होती है आपकी डेस्कटॉप। लिनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। और अर्पानेट यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित था। तो ये सारे के सारे मिला दिए हैं, ठीक है ना। तो इसको आप देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा। मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम को डैश के अधिकतम उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है। सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका फुल फॉर्म होता है। फिल इन द ब्लैंक्स में 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। ऑपरेटिंग सिस्टम के मुख्य कार्यों में से एक है मेमोरी प्रबंधन, ठीक है, मैनेजमेंट ऑफ मेमोरी, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा मेमोरी प्रबंधन इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑपरेटिंग सिस्टम का वह भाग जो यूज़र को कम्युनिकेट या इंटरेक्ट, इंटरेक्ट करने की अनुमति देता है शेल कहलाता है। डैश फाइलों, डैश में फाइलों के साथ साथ उप फोल्डर भी होते हैं, तो फोल्डर में उप फोल्डर भी होते हैं। अगर आप फोल्डर पर क्लिक करेंगे तो उसके अंदर भी फोल्डर होंगे, इसीलिए ये कहा गया है। डैश कमांड का उपयोग किसी फाइल को डी ओ एस में छिपाने के लिए किया जाता है, तो वो हो जाएगा आपका एट्रिब। और डैश कमांड का उपयोग नई फ्लोपी डेस्क, डेस्क को स्टार्ट करने के लिए किया जाता है, तो ये हो जाएगा आपका फॉर्मेट। 2014 में, 2010 में, ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं, लेकिन फिल इन द ब्लैंक्स में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपको ऑप्शन के साथ पूछेगा क्योंकि अब MCQ आएंगे। एम के डी I R या एम डी डैश कमांड द्वारा नई डायरेक्टरी बनाई जाती है, तो एम के डी I R या एम डी के द्वारा नई कमांड या नई डायरेक्टरी बनाई जा सकती है। 16 बिट वाली फाइल एक मशीन 32 बिट वाली मशीन की तुलना में धीमी होगी, ठीक है। लिनक्स में किसी फाइल के कंटेंट को देखने की कमांड क्या है? सी ए टी कैट। और ये देखिए नीचे नीचे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, डैश कमांड का प्रयोग यूनिक्स या लिनक्स में फाइलों को हटाने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन में पूछेगा कि लिनक्स में या यूनिक्स में फाइलों को हटाने के लिए, रिमूव करने के लिए किस कमांड का यूज करते हैं, तो आर एम ऑप्शन चार देगा, लेकिन वहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा आर एम यानी रिमूव। ऑपरेटिंग सिस्टम एक डैश सॉफ्टवेयर है, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कैसा सॉफ्टवेयर है? वो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, सिस्टम के साथ आता है। डैश विंडोज़ एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम ये हो जाएगा आपका। लिनक्स एक डैश ऑपरेटिंग सिस्टम है जो है ये ओपन सोर्स होता है, ठीक है। ये कैसा होता है? ये आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। और नीचे देखिए 48 डैश ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा सीपीयू के एलोकेशन की प्रक्रिया है शेड्यूलिंग। और नीचे उनचास नंबर पे है डैश लिनक्स कर्नेल द्वारा और जावा पर आधारित मोबाइल उपकरणों के लिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम है एंड्रॉयड, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये 50 नंबर क्वेश्चन देखिए, ये लास्ट क्वेश्चन है। विभिन्न प्रकार के डैश सॉफ्टवेयर हैं जो लिनक्स ओएस यानी ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे जी आर यू बी और लीलो को लोड करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा लोडर, ठीक है। तो ये 50 क्वेश्चन थे जो मैंने आपको बताए, अलग भी इनसे कुछ क्वेश्चन बताए हैं, नोटबुक में लिखते रहिएगा और यहाँ से आपके एग्जाम में 100% क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन को घुमा के पूछा जा सकता है, लेकिन आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना है, क्वेश्चन पूछना क्या चाहता है वो आपको समझना है। अगर आपको लगता है कोई क्वेश्चन गलत बता दिया गया है या किसी क्वेश्चन का आंसर गलत है, ये नहीं ये होना चाहिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा।
अगर आप सही हैं तो। ठीक है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।